Hello, good morning to everyone, welcome to my YouTube channel IW Education. दोस्तों, आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे Hindi व्याकरण के कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्नों के बारे में, जो कि प्रीवियस ईयर में उत्तर प्रदेश police के एग्ज़ाम में पूछे गए हैं। उन्हीं प्रश्नों को रखा गया है इस वीडियो के अंदर, जो बहुत ज़्यादा मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं और जो प्रीवियस ईयर के किसी भी एग्ज़ाम में पूछे जाने वाले सभी प्रश्नों को यहाँ पर रखा गया है। तो इस मॉक टेस्ट के अंदर आपके टोटल थर्टी प्रश्न होने वाले हैं। अगर आपने इससे पहले मॉक टेस्ट की वीडियो को वॉच नहीं किया है तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के आप उन सभी वीडियो के मॉक टेस्ट को लगा सकते हैं और उत्तर प्रदेश police में एक अच्छा स्कोर बना करके और वृद्धि को प्राप्त कर सकते हैं। तो हमारा लक्ष्य है आपकी बार वर्दी, यानी आपको वर्दी मिल जाए। तो इसलिए आप जो है मेहनत कीजिए और लक्ष्य के प्रति हमेशा हमें मेहनत करते रहना चाहिए। ये मत देखिए बच्चों की बहुत ज़्यादा फॉर्म भरा है, सभी ने भरा है, लेकिन ये नहीं देखना है। आप अपने प्रति आप अपने आप पर भरोसा रखिए, मेहनत कीजिए, आप हंड्रेड परसेंट सक्सेस होंगे। तो हमने इसके अंदर, इस वीडियो के अंदर थर्टी प्रश्नों को एक्सप्लेन किया है और Hindi के प्रत्येक पार्ट को हमने एक एक प्रश्न इसके अंदर लिया है, चाहे अलंकार हो, चाहे हमारा तद्भव तत्सम, ये सभी प्रश्न वर्णमाला से, यानी सभी टॉपिक पे से हमने इसमें वीडियो के अंदर क्वेश्चन को लिया है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा मोस्ट इम्पोर्टेंट होने वाला है और आपको पता चल जाएगा आपका लेवल क्या है Hindi में, क्योंकि टेस्ट लगाने से हमें ये पता चल जाता है हमारा लेवल क्या है और हम कितने प्रश्नों को सही करके आ सकते हैं। तो आइए चलते हैं पहले प्रश्न की तरफ। तो हमारा पहला प्रश्न है, प्रश्न नंबर एक, उपयोगी शब्द का विलोम है। देखिए यहाँ पर आपसे पूछ रहा है उपयोगी शब्द का विलोम शब्द क्या है। तो यहाँ पे आपको बता देना है, ऑप्शन ए अनुपयोगी, ऑप्शन बी उपयोगी, ऑप्शन बी अउपयोगी, ऑप्शन डी अनुपयोगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपसे पूछा है उपयोगी शब्द का विलोम शब्द क्या होता है। तो विलोम शब्द क्या है आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप वीडियो को पॉज करके भी कमेंट कर सकते हैं। तो वीडियो के अंदर आप देखिए जो हमारे पास सबसे पहला ऑप्शन है, प्रश्न नंबर एक, उपयोगी शब्द का विलोम है। तो विलोम क्या है आप कमेंट करके बताइए। और अगर आप देखिए ऑप्शन डी यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा, अनुपयोगी। देखिए उपयोगी का मतलब क्या होता है, अनुपयोगी। इसका विलोम क्या हो जाएगा, उपयोगी शब्द का विलोम क्या होगा, अनुपयोगी, यानी ऑप्शन डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हमारा आत्म उपसर्ग किस शब्द में नहीं है? आत्म उपसर्ग किस शब्द में नहीं है? तो यहाँ पर पूछा गया है आत्म जो उपसर्ग है वो किस शब्द के अंदर नहीं है। देखिए जो उपसर्ग लगाए जाते हैं दोस्तों वो लगाए जाते हैं शब्द के शुरू में, और जो प्रत्यय होते हैं वो लगाए जाते हैं लास्ट में। तो हमें ध्यान में रखना है शुरू में क्या चीज़ लगाई जाती है, उपसर्ग लगाए जाते हैं, और लास्ट में क्या चीज़ लगाई जाती है, यानी प्रत्यय लगाए जाते हैं। तो जब हमने देखा यानी परमात्मा के अंदर क्या है, आत्म यानी उपसर्ग नहीं है, क्योंकि इसने पूछा है नहीं है। आत्मीय में भी उपसर्ग है, आत्मनिर्भर में भी उपसर्ग है, आत्मसम्मान के अंदर भी उपसर्ग है, लेकिन हमने देखा परमात्मा के अंदर उपसर्ग नहीं है। इसके अंदर क्या है, इसके अंदर प्रत्यय लगा है। तो इसने क्या पूछा, आत्म उपसर्ग किस शब्द में नहीं है। तो नहीं है पूछा तो ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा, परमात्मा यहाँ पे बिल्कुल राइट है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल राइट है। अगला प्रश्न है हमारा, स्वतंत्रता का विलोम शब्द है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको कमेंट करके बताना है स्वतंत्रता का विलोम शब्द क्या है। तो स्वतंत्रता का मतलब क्या होता है, परतंत्रता, पराधीनता, परतंत्र या गुलाम। तो देखिए अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ स्वतंत्रता की, तो स्वतंत्रता का मतलब होता है पराधीनता। पराधीनता तो पराधीनता का मतलब होता है यानी दूसरे के अधीन कार्य करना। ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। जिन बच्चों ने ऑप्शन बी को लगाया है बिल्कुल राइट है, तो यहाँ पर ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसी के साथ साथ हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से बादल का पर्यायवाची शब्द नहीं है। देखिए यहाँ पर बोला गया है जो हमारा बादल शब्द है उसका पर्यायवाची शब्द नहीं है। नहीं है पूछा है ना कि है। तो देखिए हमारा जो घन है और पयोधर है, जलज है, जल्द है। तो जलज क्या है, एक बादल का पर्यायवाची शब्द नहीं है। घन, पयोधर, जलद, ये सभी क्या है। जलज किसका पर्यायवाची होता है, कमल का पर्यायवाची होता है। पयोधर और जलद ये सब किसके पर्यायवाची हैं, ये सभी बादल के पर्यायवाची हैं, लेकिन जलज इसके अंदर इसका पर्यायवाची नहीं है। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखना है। ऑप्शन सी यहाँ पे बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा। इसी के साथ साथ हम अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर फाइव, काले बादल में रहती चाँद की रेखा में कौन सा अलंकार है। देखिए यहाँ पर बोला गया है काले बादल में रहती चाँद की रेखा में कौन सा अलंकार है। चाँद की रेखा, उत्प्रेक्षा अलंकार, श्लेष अलंकार, उपमा अलंकार या रूपक अलंकार। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है यानी काले बादल में रहती चाँद की रेखा, इसके अंदर आपको बताना है, तो श्लेष अलंकार हो जाएगा इसके अंदर, काले बादल के अंदर रहती चाँद की रेखा। तो यहाँ पर बादल यानी बादल शब्द के बारे में बोल रहा है, यानी चाँद की रेखा के बारे में बोल रहा है, तो कहाँ कौन सा अलंकार होगा इसके अंदर, श्लेष अलंकार हो जाएगा, यानी ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा दोस्तों। <coughs> इसी के साथ साथ हम अगला प्रश्न देखते हैं और यह वीडियो बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप इस अभी तक देखिए आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए जल्दी से वीडियो को और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। एक व्यक्ति, एक स्टूडेंट कम से कम दस लोगों को शेयर करेगा। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जल्द से जल्द कर दीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए सेशन को, जिस जब जिससे जल्द से जल्द सभी बच्चे जुड़ सकें सेशन में। तो ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। अब बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की तरफ। देखिए हमारा अगला प्रश्न है, कपटी मित्र के लिए सही मुहावरा है। तो यहाँ पर प्रश्न नंबर सिक्स है जिसमें पूछा गया है कपटी मित्र के लिए सही मुहावरा क्या है। आस्तीन का सांप, दांत काटी रोटी, अकल की धूम या आबनूस का कुंदा। <coughs> तो अगर हम बात करते हैं कपटी मित्र के लिए तो आस्तीन का सांप हो जाएगा, यानी ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो जिन बच्चों ने ऑप्शन ए को लगाया है बिल्कुल राइट है, कपटी मित्र के लिए सही मुहावरा है आस्तीन का सांप। अगला प्रश्न है हमारा, अगला प्रश्न है हमारा चक्रपाणि में कौन सा समास है। तो देखिए चक्रपाणि में पूछा गया है कौन सा समास है, तो इसके अंदर ऑप्शन ए द्विगु समास, द्वंद्व समास, कर्मधारय समास या बहुव्रीहि समास। तो दोस्तों कमेंट करके बताइए कौन सा समास हो जाएगा इसके अंदर। तो इसके अंदर कौन सा समास होगा? देखिए चक्रपाणि, चक्रपाणि का मतलब क्या होता है? चक्रपाणि यानी कौन सा समास हो जाएगा? बहुव्रीहि समास। ऑप्शन डी यहाँ पे फ्रेंड्स बिल्कुल राइट हो जाएगा। समास कितने प्रकार के होते हैं? छह प्रकार के होते हैं। सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए। तो चक्रपाणि के अंदर कौन सा समास होगा? बहुव्रीहि समास होगा, क्योंकि चक्रपाणि बहुव्रीहि का मतलब क्या होता है? <clears throat> यानी जिसके समस्त पद अप्रधान हो, जिसमें समस्त पद अप्रधान हो और जो तीसरे पद की तरफ को प्रधानता दर्शाता हो, यानी मुख्य हो। जैसे चक्रपाणि यानी चक्र है जिसकी पाणी में, यानी किसके लिए बोल रहा है? यानी विष्णु जी के लिए बोल रहा है। तो बहुव्रीहि समास यानी दोनों पद इसके अंदर अप्रधान होते हैं और जो तीसरे पद की तरफ को जो है इंडिकेट करता है वहीं पर हम बहुव्रीहि समास को लगाते हैं स्टूडेंट्स। तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखना है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो ये वीडियोस और ये प्रश्न आपके लिए बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट होने वाले हैं। तो ऑप्शन डी यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम, इत्यादि शब्द में कौन सी संधि है? तो संधि कितने प्रकार की होती हैं? तो संधि तीन प्रकार की होती हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। इत्यादि शब्द के अंदर कौन सी संधि है? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए यानी यण संधि।
यण संधि क्यों हो जाएगा? क्योंकि आपने देखा होगा बे ये के साथ जब भी आधा अक्षर आता है तो वहाँ पर हम यण संधि लगाते हैं। अगर हम इत्यादि का संधि विच्छेद करते हैं तो क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर आपको इति प्लस आदि हो जाएगा। तो ऑप्शन ए बिल्कुल राइट है। ऑप्शन ए यहाँ पर हो जाएगा आपका इत्यादि शब्द में कौन सी संधि है, यण संधि है। ऑप्शन ए बिल्कुल यहाँ पर राइट होने वाला है आपका। और इसके साथ साथ आप संधि जानते ही हैं कितने प्रकार की होती हैं, तीन प्रकार की होती हैं। तो यण संधि, जैसे अगर मान लीजिए इत्यादि शब्द को हम संधि विच्छेद करते हैं तो इति प्लस आदि हो जाएगा। इत्यादि का क्या हो जाएगा, इति प्लस आदि, संधि विच्छेद करने पर इति प्लस आदि। और <clears throat> जो हमारे देखा होगा आपने, जो हमारे विसर्ग, यानी ये हमारे विसर्ग संधि के अंतर्गत आती है, किस संधि के अंतर्गत आती है, सारी चीज़ें आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। संधि, टाइप्स ऑफ संधि, संधि कितने प्रकार की होती हैं। अगला प्रश्न है, कवि का स्त्रीलिंग क्या है। देखिए बहुत कई बार एग्जाम में पूछा गया है, क्योंकि इसमें ऑप्शन में आप शब्द को सही से लिख नहीं पाते हैं, समझ नहीं पाते हैं, इसलिए बच्चे बहुत बार गलत कर आते हैं। तो इस चीज़ को आप थोड़ा ध्यान में रखिएगा, एग्जाम में पूछ लिया जाता है और आप गलत नहीं करके आए। तो कवि का स्त्रीलिंग है कवित्री या कवित्री या कवियत्री, तो इसका हो जाएगा आपका कवित्री, यानी ऑप्शन डी कवित्री। कवि का स्त्रीलिंग क्या होगा, कवयित्री, ठीक है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है हमारा, प्रेम सागर किसकी रचना है। प्रश्न नंबर दस है, प्रेम सागर किसकी रचना है पूछा गया है, तो किसकी रचना है बताइए दोस्तों कमेंट करके। Option A Munshi Sada Sukhlal, option B Sadal Mishra, option C Lallu Lal ji, option D Ram Prasad Niranjan. तो देखिए <clears throat> जो हमारे पास प्रेम सागर जो रचना है वो लल्लू लाल जी की है। ऑप्शन सी यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। जिन बच्चों ने ऑप्शन सी को लगाया है बिल्कुल राइट है, <clears throat> ऑप्शन सी यहाँ पे आपका होने वाला है। तो ये रचनाएं एग्जाम के अंदर बहुत ज़्यादा पूछी जाती हैं, तो आप थोड़ा स्टूडेंट ध्यान से देखिएगा वीडियोस को और रचनाओं को देख करके जाइएगा, आपके लिए हेल्प रहेगा एग्जाम के अंदर। अगला प्रश्न है हमारा, Hindi का पहला पत्र है। तो देखिए कई बार एग्जाम के अंदर पूछा गया है Hindi का पहला पत्र क्या है, तो आपका हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन ए, यानी उदंत उदंत मार्तंड पहला पत्र है हमारा Hindi का। तो ऑप्शन ए बिल्कुल यहाँ पे राइट हो जाएगा। जिन बच्चों ने ऑप्शन ए को लगाया है बिल्कुल राइट है। तो यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है, अगर पहला पत्र पूछे Hindi का तो उदंत मार्तंड आपको लगा देना है, बिल्कुल आपका राइट जाएगा। तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दें और दोस्तों के साथ सेशन को शेयर कर दें, जिससे जल्द से जल्द सभी बच्चे जुड़ जाएं।
और डेली आपको Hindi मॉक टेस्ट से संबंधित डेली प्रैक्टिस सेट मिलते रहेंगे। अगला प्रश्न है हमारा, नाक रगड़ना का क्या अर्थ है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपसे पूछा गया है नाक रगड़ने का अर्थ क्या है। नाक में चोट लगना, इज्जत देना, दीनतापूर्वक प्रार्थना करना, चापलूसी करना। तो मैं अगर यहाँ पर बात करता हूँ, नाक रगड़ने का अर्थ होता है दीनतापूर्वक प्रार्थना करना। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट हो जाएगा यहाँ पर। अगला प्रश्न है हमारा थर्टीन, राम पढ़ता है। तो देखिए यहाँ पर पूछा गया है राम पढ़ता है कैसा वाक्य है? सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्रित वाक्य, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए राम पढ़ता है तो ये सरल वाक्य होगा। सरल वाक्य क्यों है? क्योंकि यहाँ पर एक ही क्रिया को दर्शाया गया है, इसलिए हम इसको सरल वाक्य कहेंगे। जहाँ भी किसी भी एक ही कार्य को, एक ही क्रिया को दर्शाया जाए वहाँ पर हमारा सरल वाक्य होता है। जैसे राम पढ़ता है यानी एक ही स, एक ही क्रिया है यानी एक ही प्रकार है, तो हम इसको सरल वाक्य कहेंगे। इसी के साथ साथ हम अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर फोर्टीन, कार्य के आरंभ में ही विघ्न पड़ना किस मुहावरे का अर्थ है? कार्य के आरंभ में विघ्न पड़ना किस मुहावरे का अर्थ है? सिर मारना, ऑप्शन बी सिर पर सहरा बांध बंधा होना, ऑप्शन सी सिर मुड़ाते ही ओले पड़ना, ऑप्शन डी सिर पर शैतान सवार होना। तो दोस्तों जिन बच्चों का आंसर ऑप्शन सी की तरफ हो जा रहा है वह बिल्कुल राइट हो जाएगा, यानी सिर मुड़ाते ही ओले पड़ना, ये ऑप्शन सी यानी किसका उदाहरण है? विघ्न पड़ना। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर फिफ्टीन, महावीर प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल को क्या संज्ञा दी है? <clears throat> देखिए यहाँ पर पूछा गया है ऑप्शन ए चरणकाल, ऑप्शन बी आदिकाल, ऑप्शन सी वीरकाल, ऑप्शन डी बीज बीजपन काल। <clears throat> तो देखिए महावीर प्रसाद द्विवेदी की अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर आदिकाल को क्या संज्ञा दी है? तो बीज बीजपन काल की संज्ञा दी है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। <clears throat> जिन बच्चों ने ऑप्शन डी को लगाया है बिल्कुल राइट है, <clears throat> तो यहाँ पर ध्यान में रखना है, ऑप्शन डी बिल्कुल राइट हो जाएगा, बीजपाल। अगला प्रश्न हम देखते हैं, प्रश्न नंबर सिक्सटीन, चिंतामणि में किसका निबंध संग्रह है? तो चिंतामणि के अंदर किसका संग्रह है? बालमुकुंद गुप्त, हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल या श्याम सुंदर दास। अगर मैं यहाँ पर चिंतामणि <clears throat> किसका निबंध है इसकी अगर हम बात करते हैं तो आपका कौन सा प्रश्न यहाँ पर ऑप्शन सही होने वाला है? दोस्तों कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा हमें।
अगर मैं यहाँ पर अगर बात करता हूँ चिंतामणि और कई सारे प्रश्न इससे निबंध से पूछे जाते हैं, तो आप यह कॉन्सेप्ट, ये सारे टॉपिक आप क्लियर करके जाइएगा। Hindi आपका काफ़ी ज़्यादा स्कोर बनाने वाला है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी बिल्कुल राइट हो जाएगा, रामचंद्र शुक्ल। चिंतामणि किसका निबंध है? रामचंद्र शुक्ल। जिन बच्चों ने ऑप्शन सी को कमेंट किया है या लगाया है उनका बिल्कुल राइट गया है। आप इस तरह से अपना आईक्यू लेवल चेक कर सकते हैं कि मैंने कितने प्रश्नों को सही आंसर दिया है, तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। देखिए वर्णमाला से संबंधित प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, छः छः क्षत्रिय जो हमारे पास वर्ण है किसके योग से मिलकर के बना है? तो ये कै हलंत प्लस स से मिलकर के बना है। और तो ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा, कै हलंत प्लस स से मिलकर के क्या बना है? हमारा छह वर्ण बना है। देखिए छह छह क्षत्रिय जो है ये संयुक्त संयुक्त स्वर व्यंजन होते हैं। क्या होते हैं? संयुक्त व्यंजन होते हैं। और इनकी जो संख्या होती है वो कितनी होती है? चार होती है। कौन कौन से होते हैं? एक होता है हमारा छः छह क्षत्रिय, एक होता है त्रय, और एक होता है ज्ञ, और एक होता है श्रय। श्रय सुमित ज्ञ ज्ञानी, त्रय त्रिशूल और छह क्षत्रिय। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर एटीन, Hindi के शब्दों का लिंग निर्धारण किसके आधार पर होता है? तो देखिए Hindi में प्रत्यय, क्रिया, संज्ञा, सर्वनाम। अगर मैं यहाँ पर लिंग निर्धारण की अगर हम बात करते हैं किसके आधार पर होता है, तो आपका यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही होगा? आपका ऑप्शन हो जाएगा बी, यानी क्रिया के आधार पर व्यक्ति का शब्दों में लिंग का निर्धारण किया जाता है। तो जिन बच्चों ने ऑप्शन बी को लगाया है वह बिल्कुल राइट होगा। ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। शब्दों का लिंग निर्धारण किसके आधार पर होता है? तो क्रिया के आधार पर होता है। अगला प्रश्न है यहाँ पर व्युत्पत्ति के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं? तो देखिए व्युत्पत्ति, व्युत्पत्ति के आधार पर शब्दों के कितने भेद होते हैं? एक, दो, तीन, चार। तो देखिए अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो तीन भेद होते हैं। ऑप्शन सी बिल्कुल यहाँ पर राइट हो जाएगा। जिन बच्चों ने ऑप्शन सी को लगाया है बिल्कुल राइट है। तो यहाँ पर कौन-कौन से शब्द होते हैं? जैसे तुमने देखा होगा रोध शब्द, एक होता है हमारा यौगिक शब्द और दूसरा होता है हमारा योगरूढ़ शब्द। <clears throat> तो ये कुछ शब्द आते हैं हमारे, किसके आधार पर होते हैं? ये हमारे ये होते हैं व्युत्पत्ति के आधार पर। अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, दशरथ सुत तिहु लोक बखाना, राम नाम का मरम है आना, किस रचना कर की पंक्तियाँ हैं? तो देखिए दशरथ सुत तिहु लोक बखाना, राम नाम का मरम है आना, किस रचनाकार की पंक्तियाँ हैं? तो आपका तुलसीदास, कबीरदास, केशवदास, सूरदास। तो देखिए अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ प्रश्न नंबर ट्वेंटी की, तो ये जो है वो कबीरदास, यानी किसकी रचना है? कबीरदास। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर ट्वेंटी वन, क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? देखिए कि अगर कोई भी क्रिया है, अगर उसकी विशेषता बता रहा है तो हम उसको क्या कहेंगे? संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, क्रिया विशेषण। तो अगर हम क्रिया विशेषता की बात करते हैं तो वो क्रिया विशेषण कहलाता है। क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द को क्या कहते हैं? क्रिया विशेषण कहते हैं। ऑप्शन डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। जिन बच्चों ने ऑप्शन डी को लगाया है बिल्कुल राइट है, आप बिल्कुल सही लगा रहे हैं। कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसा लग रहा है और आपको किस टाइप का कोई भी प्रॉब्लम है तो आप यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं और बता सकते हैं आपको किस टॉपिक पे और वीडियोस चाहिए। और सेशन को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करते हैं और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब लाइक नहीं किया तो जल्द से जल्द लाइक सब्सक्राइब कर लें। अगला प्रश्न देखते हैं हम, प्रश्न नंबर ट्वेंटी टू, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है? देखिए यहाँ पर पूछा गया कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है, यानी विशेषण कौन सी क्रिया है। सूर्योदय नीला धीरे धीरे बिग, तो देखिए धीरे धीरे क्या है, एक विशेषण है, यानी एक क्रिया भी है और एक विशेषण भी है। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट हो जाएगा यहाँ पर। जिन बच्चों ने ऑप्शन सी को लगाया बिल्कुल राइट है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो आपसे पूछा गया था क्रिया विशेषण के बारे में। <clears throat> इसी तरह से हम अगला प्रश्न देखते हैं। तो क्रिया विशेषण के लिए आपको जो है सी ऑप्शन लगा देना। प्रश्न नंबर ट्वेंटी थ्री, जिस समस्त पद में अव्यय शब्द हो तथा पहला पद प्रधान हो वह कौन सा समास कहलाता है? जिस समस्त पद में अव्यय शब्द हो तथा पहला पद प्रधान हो वह कौन सा शब्द कहलाता है? तो हम क्या कहेंगे इसको? अव्ययीभाव समास, तत्पुरुष समास, द्विगु समास, कर्मधारय समास। तो यहाँ पे आपको अव्ययीभाव समास लगा देना है, क्योंकि आप जानते ही हैं जो पहला पद प्रधान होता है वो किसमें होता है? हमारे अव्ययीभाव समास के अंदर होता है। जैसे आपने देखा होगा प्रतिदिन, जैसे ये प्रति, प्रतिदिन, तो क्या प्रति प्लस दिन, इसके अंदर प्रति क्या हो गया हमारा एक मतलब पहला पद प्रधान हो गया। तत्पुरुष के अंदर हमारा उत्तर पद प्रधान होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर ट्वेंटी फोर, प्रतिमान शब्द में कौन सा समास है? तो यहाँ पर पूछा गया प्रतिमान शब्द में कौन सा समास है, तो प्रतिमान के अंदर कौन सा समास है, यानी प्रति प्लस मान, तो यहाँ पर कौन सा समास हो जाएगा आपका? अव्ययीभाव समास। जैसे कि अभी हमने बताया था आपको ऑप्शन ए बिल्कुल राइट हो जाएगा, प्रतिमान यानी अव्ययीभाव समास।
अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर ट्वेंटी फाइव, किस समास में उत्तर पद प्रधान होता है? जैसे कि अभी हमने बताया आपको उत्तर पद किसमें प्रधान होता है, आपका तत्पुरुष समास के अंदर प्रधान होता है। तो ऑप्शन बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ किस पद के अंदर उत्तर पद प्रधान होता है, तो तत्पुरुष के, तत्पुरुष समास के अंदर उत्तर पद प्रधान होता है। ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा और ध्यान में रखना है आपको ये समास की जो पहचान है। अगला प्रश्न है, स्पर्श व्यंजनों की संख्या कितनी होती है? तो देखिए अगर हम स्पर्श व्यंजन की बात करते हैं तो 25 होते हैं, कैसे लेकर के मैं तक, कैसे मैं तक जितने भी आते हैं वो स्पर्श व्यंजन होते हैं और इनकी संख्या कितनी होती है, 25 होती है। तो कई बार एग्जाम में पूछा गया है और आपको ध्यान में रखना है। अगर हम बात करते हैं टोटल वर्णों की संख्या कितनी होती है तो 52 होती है। अगर वर्णमाला की संख्या पूछता है तो आपको 52 लगा देना, और स्वर पूछे तो आपको 11 बता देना है। स्वरों की संख्या कितनी होती है, 11 होती है। अब अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 27, अघोष वर्णों की संख्या कितनी होती है? यहाँ पर आपसे पूछा गया है जो हमारे अघोष वर्ण होते हैं उनकी संख्या कितनी होती है। तो अघोष वर्णों की संख्या की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आपको बताना है option A, option B, option C, option D. तो यहाँ पर ऑप्शन बी आपका बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, यानी थर्टीन होती है। यानी अघोष वर्णों की संख्या कितनी होती है, तेरह होती है। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। जिन बच्चों ने ऑप्शन बी को लगाया है वह बिल्कुल सही है, राइट है। इसके साथ साथ हम अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए अघोष वर्ण, अघोष वर्ण अगला प्रश्न है हमारा, Hindi वर्णमाला में वर्णों के कितने प्रकार होते हैं? देखिए यहाँ पे वर्णों के भेद पूछे गए हैं, कितने भेद होते हैं, तो दो ही भेद होते हैं, कौन-कौन से, स्वर और व्यंजन। वर्णों के कितने भेद होते हैं वर्णमाला में, तो दो भेद होते हैं, एक स्वर और एक व्यंजन। स्वर की बात करें तो ग्यारह स्वर होते हैं और व्यंजन की बात करते हैं तो कितने होते हैं, थर्टी थ्री। अगला प्रश्न है हमारा, अव्यय के कितने भेद होते हैं? अव्यय के कितने भेद होते हैं, दो, तीन, चार, पाँच। प्रश्न नंबर ट्वेंटी नाइन, अव्यय के कितने भेद होते हैं? अगर हम बात करते हैं अव्यय कितने भेद होते हैं तो चार होते हैं। ऑप्शन सी यहाँ पे बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा। जिन बच्चों ने ऑप्शन सी को लगाया है वह बिल्कुल सही है। और अगर आपने इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर नहीं किया है तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर लें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ आपको कितने प्रश्नों के बारे में इसमें सही ऑप्शन आपने लगाया है, तो आपका लेवल पता चलेगा हमें भी आप कितना कमेंट कर रहे हैं। और वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपको इसी तरह से वीडियो चाहिए डेली तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा हमें।
देखिए हमारा 29 प्रश्न बता दिए हैं हमने और लास्ट प्रश्न है हमारा 30। प्रश्न नंबर 30, निम्नलिखित में भाववाचक संज्ञा कौन सी है? तो यहाँ पर आपको बताना है भाववाचक संज्ञा कौन सी है, शत्रुता, वीर, मनुष्य, गुरु। तो यहाँ पर आपको भाववाचक अगर हम संज्ञा की बात करते हैं तो शत्रुता हमारी एक भाववाचक संज्ञा है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल राइट हो जाएगा। और देखिए आपको डेली क्लासेस साढ़े आठ बजे से यहाँ पे जीके क्लासेस यहाँ पर प्राप्त Hindi व्याकरण की साढ़े आठ पी एम पर आपको जो है Hindi की class मिलेगी और जीके class की बात करें तो ग्यारह बजे से आपको जो है प्राप्त होती रहेंगी। और वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और मेहनत करते रहिए, ये मत देखिए कितने बच्चों ने फॉर्म को फिल किया है, भीड़ तो होती ही है। और मिलते हैं हम अगले वीडियो में, इसी तरह से आप मेहनत कीजिए। धन्यवाद।